Student and my dear friend, welcome to my channel taiyari Jeet ki। हमारे चैनल तैयारी जीत की मित्रों का, सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत है। सभी को मेरा नमस्कार। आज class 11th की पोएट्री पोएम नंबर 6, जो अंतिम पोएम है, लास्ट पोएम है, और इस पोएम का नाम है father to son. इस पोएम में पिता पुत्र के बीच के जो आपसी संबंध है, उन आपसी संबंधों पर चर्चा की गई है। और उसी को लेकर सबसे पहले हम central idea देखते हैं और उसके बाद central idea के बाद इस पर बनने वाले, अ, जो स्टेंजा पर आधारित जो प्रश्न हैं, उन प्रश्नों के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं कविता का central idea या केंद्रीय भाव। This poem represent the really of today's condition of families in the society at one side, society. ये जो कविता है वो कविता दिखाती है या दर्शाती है really of represent the reality of today's condition, वास्तव में आज की जो वास्तविक स्थिति है उस वास्तविक स्थिति को दर्शाती है ऑफ फैमिलीज इन सोसाइटी की जो परिवारों में, समाज में जो परिवारों की जो स्थिति है उस समाज में परिवारों की स्थिति को यह कविता दिखाती है या दर्शाती है। एट वन साइड, एक तरफ तो हम देखते हैं क्या, when father is seem to fulfil his duties, पिता अपने कर्तव्यों को पूरी तरह निभाते हुए चलते हैं। रिक्वायरमेंट्स ऑफ चिल्ड्रन, बच्चों की जितनी भी ज़रूरतें होती हैं उन सारी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। But on the other side, लेकिन दूसरी तरफ the children are growing emotionless, दूसरी तरफ जो बच्चे हैं वो भावनाहीन होते चले जा रहे हैं। इमोशनलेस मीन्स भावनाहीन होते चले जा रहे हैं, ग्रोइंग मीन्स होते चले जा रहे हैं। दे डू नॉट अंडरस्टैंड, वे नहीं समझ रहे हैं the feelings of their parents, अपने माता-पिता की भावनाओं को बच्चे आजकल नहीं समझ रहे हैं, बच्चे माता-पिता की भावनाओं को नहीं समझते हैं। Thus the poem reflect the real picture of changing relationship between the father and son. इसलिए जो कविता है वो प्रकाश डालती है या, अ, बताती है, दिखाती है किसकी, अ, the real picture of changing relationship between the father and son. अ, यह कविता दिखाती है, दर्शाती है, प्रकाश डालती है पिता और पुत्र के बदलते हुए रिश्ते पर। पिता और पुत्र के बीच जो बदलता हुआ जो रिश्ता है, जो रिलेशनशिप है, उस रिलेशनशिप पर ये कविता प्रकाश डालती है। तो इस तरह से जो है पोएम का central idea कंप्लीट हो जाता है और पोएम का जो स्टेंजा बेस्ड जो क्वेश्चन है वो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। तो आप मेरे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि नहीं किया है तो, और अपने साथियों को भी शेयर करते रहिए। थैंक यू, धन्यवाद।